हेलो दोस्तों, आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं ऐसी चार गलतियों के बारे में बताऊंगी जो कि अक्सर कपल्स ये गलती करते हैं जब भी अगर वो baby प्लानिंग के बारे में सोचते हैं। baby प्लानिंग आपको कब करनी चाहिए, कब कैसे आपको रिलेशन प्लान करना चाहिए, सबके ऊपर मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई हुई है कि आपके लिए फर्टाइल डेज इतना इंपॉर्टेंट क्यों होता है। क्योंकि महिला के शरीर से जब तक अंडा रिलीज़ नहीं होता है उस टाइम पे अगर वो पति के संपर्क में रहती हैं तो ही गर्भधारण रुकने के चांसेस होते हैं। लेकिन अगर अंडा मौजूद ही नहीं है तो आपके रिलेशन प्लान करने का भी कोई फ़ायदा नहीं होता है और गर्भ नहीं रुकता है। तो आज छोटी छोटी सी चार ऐसी गलतियां बताऊंगी जो कि आपको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल Twins My World पे बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहली जो गलती होती है, अक्सर कपल ये करते ही करते हैं, वो पहली गलती क्या होती है कि रिलेशन के दौरान जो महिलाएं होती हैं अपने कमर के नीचे पिलो को रखना, तकिए को रखना स्किप कर देती हैं, उसको भूल जाती हैं। लेकिन अगर आप baby प्लानिंग करने के बारे में सोच रहे हैं तो कमर के नीचे एक से दो पिलो को ज़रूर रखिए। इससे ज़्यादा से ज़्यादा ये चांसेस बनते हैं कि जितने भी male के सेल्स हैं उनकी जल्दी से जल्दी एंट्री हो जाए, जो female बॉडी है उनके अंदर हो जाए, ताकि वो जल्दी से जल्दी फैलोपियन ट्यूब तक पहुंचकर एग को फर्टिलाइज कर दे और आपका गर्भधारण जल्दी हो जाए। दूसरी बहुत बड़ी गलती होती है कि वॉशरूम जाने की जो प्रक्रिया होती है, जनरली क्या करते हैं कपल की रिलेशन प्लान होने के तुरंत बाद दोनों वॉशरूम इस्तेमाल करने जाते हैं, जबकि आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर आप रुक सकते हैं तो आधे घंटे तक आपको ज़रूर रुकना चाहिए। और अगर आपको वॉशरूम की इतनी प्रेशर आ रही है, टॉयलेट का प्रेशर आ रहा है, तो रिलेशन के पहले ही आपको ये सारे कामों को कंप्लीट करना चाहिए, क्योंकि रिलेशन के बाद करीब आधा घंटा आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है। आधा घंटा थोड़ा एक दूसरे के साथ भी टाइम स्पेंड करिए, वो आपके baby प्लानिंग के लिए भी ज़रूरी है और एक दूसरे के साथ आपकी जो इमोशनल टच होती है उसको भी बढ़ाने के लिए मददगार होती है। तीसरी बहुत बड़ी गलती तब देखी जाती है, अक्सर महिलाएं और पुरुष दोनों के साथ ये होती है कि जब वो वॉशरूम यूज़ करते हैं उसके तुरंत ही बाद वो सोचते हैं कि वो स्नान भी कर ले। स्नान आपको रिलेशन के तुरंत बाद नहीं करना चाहिए। रिलेशन में जब पति पत्नी आते हैं तो उनकी बॉडी का जो टेम्परेचर होता है काफ़ी ज़्यादा बढ़ा होता है और उसके बाद सडन अगर आप ठंडे पानी से स्नान करते हैं तो वो आपके लिए फिजिकली भी सही नहीं होता है, क्योंकि आपकी बहुत सारी चीज़ें गड़बड़ हो सकती हैं। अगर male की बात की जाए तो male में भी कई परेशानियां आ सकती हैं और female में भी आ सकती हैं। तो ऐसी गलती अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो आपको नहीं करना चाहिए और स्पेशली अगर आप गर्भधारण करना चाहते हैं तो भूल कर भी ऐसी गलती आपको नहीं करनी चाहिए। थोड़ा सा समय आपको एक दूसरे के साथ ज़रूर बिताना चाहिए। फोर्थ इंपॉर्टेंट गलती जो कि अक्सर महिलाएं ऐसा करती हैं कि वो leg up the wall position का ट्राई नहीं करती हैं। Leg up the wall position आपके लिए बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप गर्भधारण करना चाहते हैं तो leg up the wall position करीब 20 मिनट से लेके 15 मिनट से लेके 20 मिनट इतना काफ़ी होता है। अगर आप सेफर साइड के लिए जाना चाहें तो आधे घंटे से ज़्यादा leg up the wall position मत करिएगा, इससे आपके पैर भी थकेंगे, आप परेशान होइएगा। लेकिन सेफर साइड के लिए 15 से 20 मिनट आपको leg up the wall position ज़रूर ट्राई करना चाहिए।
अगर आप चाहें तो आप अपने पैरों को दीवार के सहारे खड़ा कर सकते हैं या कोई ऐसी भारी चीज़ उसके सहारे भी आप अपने पैरों को थोड़ा सा ऊंचा रख सकते हैं। बहुत सारे ऐसी जो छोटी छोटी बातें होती हैं, अगर आप उनका ध्यान रखते हैं तो आप जल्दी से जल्दी गर्भधारण करने में सक्षम होते हैं। अगर ये वीडियो की जानकारी अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और मुझे इंस्टाग्राम पे और फेसबुक के पेज को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching Twins My World.